नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नए video में। साथियों, गाय भैंस का जब दूध बढ़ाने को लेकर के बात आती है तो देखिए ब्याने से पहले और बाद में, यानी कई बार क्या होता है कि पशुपालक भाई जैसे ही बच्चा देता है पशु, उसके बाद से प्रक्रिया शुरू करता है, चाहे अनाज को लेकर के है या कुछ अन्य जो दवा पानी देना है, पहले वो इग्नोर करता रहता है पशु को। और ऐसे में क्या होता है कि पशु दूध है वो इंक्रीज नहीं कर पाता है, क्योंकि दूध इंक्रीज करने का जो टाइम होता है ब्याने के बाद, लगभग लगभग हम बात करें एक महीने का जो टाइम होता है बच्चा देने के बाद, वह बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और इस दौरान आपने जो कुछ भी खान पान करवाया है उससे भी ज़्यादा मैटर करता है ब्याने से पहले वाला जो टाइम होता है। तो देखिए हमें करना क्या है, जैसे ही हमारी अगर गाय है सात माह कंप्लीट हो गए हैं तो हमें ड्राई पर छोड़ देना है। गाय जो दूध दे रही है उस दूध को हमें सुखा देना है। अगर मान लीजिए दो महीने पहले से आपने शुरू किया दूध सुखाना, तो लगभग लगभग ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन लगने चाहिए। दस दिनों के भीतर भीतर आपको अपनी गाय का दूध है वो सुखा देना चाहिए, उसमें कतई देरी नहीं करनी चाहिए। दूध कैसे सुखाना है उस पर मैंने video बनाए हुए हैं, आप वो भी देख सकते हो, कौन सी जो प्रक्रिया आपको अपनानी होगी ताकि आपके पशु में थनों से संबंधी कोई दिक्कत न आए आने वाले समय में। पहला काम तो आपको ये करना है, अगर आपको दूध बढ़ाना है तो, क्योंकि बहुत सारे पशुपालक भाइयों की शिकायत रहती है कि हमारी गाय बच्चा दिए को इतने दिन हो गए, इतने दिन हो गए, लेकिन दूध नहीं बढ़ रहा है। तो इसके पीछे ये कारण रहते हैं। तो आज मैं आपको पांच छह कारण बताने वाला हूं, उन पर अगर आप गौर कर लेंगे तो आपका पशु हंड्रेड परसेंट दूध बढ़ा देगा। नंबर वन तो हो गया ड्राई वाला। अगर गाय है तो सात महीने बाद आप ड्राई पर छोड़ दें, आठ और नौ माह दो महीने प्योर आपको ड्राई पर रखने हैं। दसवें माह में गाय बच्चा कभी भी दे सकती है। अब बात करें हम भैंस की, तो भैंस आठ माह कंप्लीट करने के बाद आप ड्राई पर छोड़ दें। प्रक्रिया वही अपनानी है, video देख लेना। अब साथियों बात आती है ड्राई पर छोड़ने के बाद की, तो आपने ड्राई पर जैसे ही छोड़ा, पाँच सात दस दिन आपने उसको जो संतुलित पशु आहार है वो नहीं खिलाना है, क्योंकि दूध आपको सुखाना है तो संतुलित पशु आहार बंद कर देना है। हरा चारा तूड़ी पर आप अपने पशु को डिपेंड रख सकते हो, या खिला भी रहे हो तो बिल्कुल थोड़ा खिला सकते हो। उसके बाद वापस से आपको जो संतुलित पशु आहार है वो देना स्टार्ट कर देना है। अब नंबर दो ये बात आती है साथियों, बहुत सारे पशुपालक भाई क्या करते हैं कि ड्राई पर तो छोड़ देते हैं लेकिन कुछ देते नहीं है पशु को, खाने को कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ तूड़ी और हरा चारा मिलेगा, तो फिर आपके पशु में ऊर्जा कहाँ से आएगी? पशु आगे बच्चा देने वाला है तो उसमें ताकत कहाँ से आएगी, एनर्जी कहाँ से आएगी, दूध की ग्रंथियां हैं उनका विकास कैसे होगा? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप संतुलित पशु आहार उस समय भी जारी रखें जब आपने ड्राई पर छोड़ दिया हो, उसके बाद से भी।
ये आप नोटिस जरूर कर लें, ये गलती बिल्कुल भी नहीं करें। अब साथियों तीसरा जो पॉइंट बनता है वह बनता है बच्चा देने के बाद, यानी जैसे डिलीवरी हुई उसके बाद हमें क्या प्रक्रिया अपनानी है। इस समय हमें विशेष तौर से जो काम करना है साथियों, सबसे पहले तो वो काढ़ा पिलाना है जिससे कि जेर गिर सके। अगर हमने ड्राई पर समय पर छोड़ दिया है, ड्राई के बाद भी हमने उसे संतुलित पशु आहार दिया है और अपने पशु की देखभाल अच्छे से करी है, तो आपका जो पशु है वो जेर भी आसानी से गिरा देगा। डिलीवरी के बाद वो फॉर्मूले अपनाए जिनसे कि जेर गिरे, मेला है वो अच्छे से छंट जाए, यानी जो भी बच्चेदानी के अंदर गंदगी वगैरह है वो सारी साफ हो जाए अच्छे से। ये बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं हुआ तो फिर आपने जो पहले काम किया उसका रिजल्ट भी नहीं आने वाला है, क्योंकि अगर बच्चेदानी की सफाई साफ अच्छे से नहीं हुई तो इसका मतलब है आपका पशु दूध इंक्रीज नहीं करेगा, पीक लेवल पर नहीं आ पाएगा, दूध कम देगा पशु। इसके लिए आपको काढ़ा वगैरह पिलाना है, गुड़ मेथी अजवाइन जो अपने पशु को देना है ताकि उसमें एनर्जी भी आए और साथ ही साथ उसके मेले की छंटाई है वो साफ अच्छे से हो जाए। ये भी आप ज़रूर गौर करें, इस बात पर भी आप इग्नोर नहीं करें, क्योंकि कई पशुपालक भाई होते हैं वो बच्चा देने के बाद सोचते हैं कि दूध नहीं बढ़ रहा है और प्रक्रियाएं कुछ अपनाते नहीं है। ये प्रक्रियाएं अपनाना बेहद आवश्यक है। चौथे नंबर की अगर हम बात करें तो साथियों संतुलित पशु आहार की बात यहाँ पर भी आती है, यानी 15-20 दिन बच्चा दिए को हो गए, उसके बाद हम क्या खिलाएं ताकि जो दूध का लेवल वो बढ़े। इसमें देखिए आपको कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा की जो मात्रा है वो प्रॉपर रखनी है। संतुलित पशु आहार में आप जो दाना दे रहे हो उसमें मिश्रण जरूर करें। कई भाई देखते हैं कि मक्का खिला रहे हैं तो सिर्फ मक्का ही दे रहे हैं, कई भाई है वो सिर्फ बाजरा खिला रहे हैं, खली भी यूज नहीं करते, कई भाई खली यूज करते हैं लेकिन चोकर नहीं डालते हैं, तो फिर वो आहार आपका संतुलित नहीं हुआ। और अगर संतुलित बैलेंस डाइट आपने अपने पशु को नहीं खिलाई, इसका मतलब आपका पशु दूध नहीं बढ़ाने वाला है। बैलेंस डाइट में आपको प्रॉपर दाना मिश्रण है, उसमें भी कुछ वैरायटियां रखनी है, यानी आप मक्का लें, बाजरा लें, गेहूं लें, 3-4 दाने का जो मिश्रण लेंगे तो एक तो आपका जो मिश्रण बनेगा वो बड़ा स्वादिष्ट बनेगा, गाय भैंस उसे बड़े चाव से खाएगी। दूसरा आपको खली मिक्सअप करनी है उसमें, और मात्रा भी आप विशेष तौर से ध्यान रखें, यही 30-31% की मात्रा रखें तीनों चीजों की, चोकर की भी, दाने की भी, खली की भी। आप अगर खली खिला रहे हो तो खली के अंदर भी आप थोड़ा सा मिश्रण करें। मौसम सर्दी का है तो आप मूंगफली की खली खिलाइए बिनोला की खली के साथ मिला करके। मौसम गर्मी का है तो आप सरसों की खली खिला सकते हैं, वही बहुत बेस्ट रहती है। पशु की त्वचा में चिकनाई आएगी, जो ही चीज़ निकलनी कम रहेगी। खुजली से संबंधित कोई भी त्वचा का जो रोग है जिसमें खुजली हो, फोड़े फुंसी हो, वो नहीं होंगे।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम चोकर की बात करें, चोकर में भी देखिए आप गेहूं का चोकर खिला रहे हो बहुत बढ़िया है। गेहूं के चोकर के साथ अगर आप चने के छिलके खिला रहे हो तो बहुत बढ़िया है। मूंग का जो दाल है, जो छिलके है वो खिला रहे हो तो वो, वो भी बढ़िया है। यानी उसमें भी मिश्रण करें, खर्चा वही आने वाला है। इसके रेट की अगर हम बात करें तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, लेकिन अगर हम मिक्सअप करके खिलाते हैं तो फिर क्या होगा कि आपका पशु एक तो चाव से खाएगा, दूसरा थोड़ा बहुत है वो उसमें न्यूट्रिस वैल्यू बढ़ जाती है। और इसी डाइट को हम जो संतुलित डाइट कहते हैं, बैलेंस डाइट प्लान यही होता है। अब साथियों आपने संतुलित पशु आहार भी ले लिया, लेकिन संतुलित पशु आहार में आपने अगर नमक ऐड नहीं किया तो फिर आपका वो आहार अधूरा रहेगा, संतुलित आहार नहीं कह सकते उसमें। और संतुलित आहार में आपकी तूड़ी, हरा चारा ये भी आता है। कई बार हरा अगर आपके पास काफ़ी ज़्यादा है, हरा चारा खेत में आपने ज़्यादा बो रखा है, फिर आप तूड़ी बिल्कुल भी बंद कर देते हो, ये भी नहीं करना है। हरे चारे के साथ तूड़ी भी रखना है, क्योंकि सीधा अगर हम हरा चारा खिलाते रहेंगे तो कई बार पशु के दस्त लग जाते हैं, पशु कमज़ोर होने लग जाता है। तो दस्त अगर पशु के लगने शुरू हो गए तो फिर पशु दूध नहीं बढ़ाएगा, दूध कम कर देगा। हरे चारे की मात्रा हमें तूड़ी के साथ खिलानी है, ये ध्यान रखना है आपको, चाहे हमारे पास ज़्यादा हरा चारा है चाहे कम है। तूड़ी का हमें उसमें अगर समायोजन नहीं करना पड़ा तो फिर प्रॉब्लम आ सकती है, यानी तूड़ी अगर हमने नहीं खिलाई तो ये भी आप नोट कर लें। क्योंकि जो रूमन है, रूमन के अंदर जो माइक्रोफ्लोरा जीवाणु रहते हैं उनके लिए तूड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है। तूड़ी के अंदर फाइबर रहता है और फाइबर उनका जो आहार है वो काफ़ी बढ़िया होता है जीवाणुओं का, और वो जीवाणु है वो पशु का जो रूमन सिस्टम है उसकी प्रक्रिया को मजबूत करने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो अपना योगदान देते हैं। तो माइक्रोफ्लोरा की जो प्रॉपर मात्रा है रूमन के अंदर वो बनी रहे, लाभदायक जीवाणु पेट के अंदर बने रहें, ताकि हमारा पशु प्रॉपर जुगाली करता रहे, प्रॉपर भूख बनाए रखे, ये ज़रूरी है, तब जाकर के हमारा पशु दूध बढ़ाएगा। अब साथियों एक और चीज़ होती है, उसमें क्या होता है कि नमक की जो हमने मात्रा रखनी है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। साधारण नमक तो हमें खिलाना ही खिलाना है, संतुलित पशु आहार के अंदर आपको साधारण नमक तो देना ही देना है, 30 से 40 ग्राम अपने पशु को। इसके अलावा आपको सेंधा नमक या फिर काला नमक वो भी खिलाना है अपने पशु को। उसके लिए आप खुरली में जो डले आते हैं नमक के, सेंधा नमक के, वो डले आप खुरली के अंदर रख सकते हो, पशु से चाटता रहेगा। जरूरी नहीं है रोज रखो, आप 8-10 दिन बाद रख सकते हैं, सप्ताह में एक बार रख सकते हैं। उससे भी आपके पशु का जो पाचन तंत्र है वो अच्छा बना रहेगा और पशु आगे दूध ज़्यादा इंक्रीज करता रहेगा। इसके अलावा आपको मीठा सोडा भी कई बार, यानी 2 दिन छोड़ के थोड़ा एक चम्मच खिला देना है, उससे भी पाचन तंत्र सही रहेगा। तो ये डाइट प्लान आप तैयार करें जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, नमक, सोडियम बाइकार्बोनेट, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए।
तब जाकर के आपका पशु है वो दूध इंक्रीज करेगा। और शुरुआत में भी कई भाई गलती कर देते हैं, जैसे आपने डिलीवरी हुई, डिलीवरी के बाद से जो हमें काढ़ा देना होता है, गुड़ मेथी अजवाइन खिलानी होती है, वो धीरे धीरे आप बढ़ाते जाएं। यानी कम से कम हमें एक स्वस्थ पशु को अगर मौसम सर्दी का है तो 15 किलोग्राम तक मेथी खिलानी है, 2 किलोग्राम अजवाइन खिलानी है, साथ ही साथ 15 किलो तक गुड़ भी खिलाना है, तब जाकर के बच्चेदानी की जो सफाई है वो अच्छे से होगी। तो ये सारी चीज़ें आप नोटिस करें और अपने पशु की जो देखभाल है वो अच्छे से करें, ताकि आपका जो पशु है वह डिलीवरी के बाद है वो दूध इंक्रीज करना 15 से 20 दिनों में स्टार्ट कर दे और वो लगातार आगे बना रहे जब तक कि आप आगे ड्राई पड़ना छोड़ दे। जब आप ये मेला छंटाई का जो पूरा ये जो आप डाइट प्लान बनाकर देते हो ना, तो फिर आपका पशु टाइम पर हीट में भी आता है, टाइम पर गाभिन भी ठहरता है और साल में एक बार आपका पशु बच्चा दे देता है, जो ज़रूरी भी आपके डेयरी फार्म के लिए। आई होप video pasand aaye, like कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले video में। जय हिंद।